राकेश अस्थाना बने बीएसएफ के नए डीजी, jharkhand से जुड़ा है रिश्ता। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन आज 6 नए पावर सब स्टेशन का करेंगे ऑनलाइन उद्घाटन। jharkhand में स्पेशल ड्राइव चलाकर 53,000 कोरोना जांच किया गया, 3500 से अधिक पाए गए कोरोना पॉजिटिव। jharkhand के प्रोजेक्ट भवन मंत्रालय में आज होगी कैबिनेट की बैठक, बसों के वाहन शुल्क को शिथिल करने पर लिया जा सकता है निर्णय। राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में अनुबंध संविदा पर कार्यरत कर्मियों और उनके कार्यों से संबंधित सेवा शर्तों के लिए गठित की उच्च स्तरीय समिति। jharkhand के 43 ट्रांसमिशन लाइन परियोजनाओं को अब तक नहीं मिला है फॉरेस्ट क्लियरेंस। पीएम केयर में जमा हुए पैसे को राष्ट्रीय आपदा राहत कोष एनडीआरएफ में ट्रांसफर नहीं किया जा सकता, सुप्रीम कोर्ट ने याचिका खारिज की। आज राजधानी के 20 केंद्रों पर चल रहा है विशेष कोरोना एंटीजन टेस्ट ड्राइव। थकान, बदन दर्द की शिकायत के बाद आधी रात को एम्स में भर्ती हुए गृह मंत्री अमित शाह। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के जन्मदिन पर पीएम नरेंद्र मोदी समेत कई मंत्रियों और नेताओं ने दी शुभकामनाएं। गरीब कल्याण रोजगार अभियान के अंतर्गत प्रवासी श्रमिकों को रोजगार उपलब्ध करा रहा रेलवे। सीबीएसई बोर्ड की कंपार्टमेंट परीक्षा का नोटिफिकेशन जारी, 20 अगस्त तक ऑनलाइन जमा होगा आवेदन। जम्मू कश्मीर के हथमुला गांव को जैविक खेती गांव का दर्जा मिला है। सरकार की अगली योजना इन किसानों के उत्पाद को ई मंडियों से जोड़ना है। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के भाई रॉबर्ट ट्रंप का निधन, 71 वर्षीय रॉबर्ट थे बिजनेसमैन। वाशिंगटन एयरपोर्ट पर बाल बाल बचे डोनाल्ड ट्रंप, एक बड़े ड्रोन से टकराया उनका विमान।
कोयला वाले घरों को रोशन तो करते ही हैं, बच्चों का भविष्य भी संवारते हैं।